नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ट्रेड द ट्रेंड चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे 16 July के लिए intraday ट्रेड्स की और बात करेंगे कि आज का दिन कैसा रहा। आज का दिन काफ़ी वॉलेटाइल था, तो आज के दिन आपने कैसे मैनेज करना था अपने पोर्टफोलियो को, कैसे मैनेज करना था, अपने प्रॉफिट्स को कैसे प्रोटेक्ट करना था। तो दोस्तों ऐसे दिन में आपको कैसे ट्रेड करना चाहिए, तीन चार चार्ट्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ जिसको मैं एक्सप्लेन करूँगा कि आपको ऐसे दिन किस तरीके से अपना प्रॉफिट जो है प्रोटेक्ट करना चाहिए। और हम बात करेंगे तीन चार स्टॉक्स कल के लिए मैं लेके आया हूँ। आज स्पेशल ये है कि जैसा कि आपने रिक्वेस्ट किया था कि आप प्लीज़ लिख के एक्सप्लेन कर दीजिए कि कहाँ पे लॉन्ग करना है, कहाँ स्टॉप लॉस लेना है, तो आज मैंने स्पेशली मार्क करके लिख करके स्पेशल कॉल्स को यहाँ पे डाला है ताकि सभी को इजी रहे। काफ़ी रिक्वेस्ट ये आई थी कि प्लीज़ चार्ट्स में दिखता नहीं है, तो स्टॉक्स का नाम और ट्रेड्स की डिटेल आप प्लीज़ लिख दीजिए। तो मैंने आज स्पेशल एक अलग स्लाइड में इसे लिख दिया है यहाँ पे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं निफ्टी के चार्ट के साथ। काफ़ी बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि निफ्टी में जो है एक राइजिंग वेज बनती जा रही है। इस राइजिंग वेज को हम अगर यहाँ पे देखें दोस्तों, इस राइजिंग वेज को अगर हम यहाँ पे देखें, इससे पहले मैं आपको बैंक निफ्टी की राइजिंग वेज दिखाना चाहूँगा। बैंक निफ्टी की राइजिंग वेज देखिए दोस्तों, ये यहाँ से ब्रेकआउट हो चुकी है। बैंक निफ्टी की राइजिंग वेज देखिए यहाँ से कैसे ब्रेकआउट हो चुकी है और जो सपोर्ट लाइन है नीचे वो बीस नौ सौ और बीस तीन सौ के करीब है। यानी कि अभी भी अगर यहाँ से जो करंट यहाँ पे प्राइस है, इसका अगर लो देखें इक्कीस दो सौ से नीचे, अगर इक्कीस दो सौ से नीचे प्राइस आता है तो बीस नौ सौ और बीस तीन सौ तक बैंक निफ्टी यहाँ पे गिर सकती है दोस्तों, क्योंकि राइजिंग वेज से ये ब्रेकआउट हुआ है। और अगर इसके डाउन ट्रेंड की बात करें तो अगर इसकी हाइट देखें तो यहाँ से काफ़ी चांसेस है कि बीस तीन सौ तक भी पॉसिबिलिटी है कि ये यहाँ आ सकती है। तो कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट रहेगा, कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट रहेगा बैंक निफ्टी में, इसका जो लो है इक्कीस दो सौ, इक्कीस दो सौ से नीचे और बीस नौ सौ तक, इक्कीस दो सौ से नीचे बीस नौ सौ तक चांसेस है कि यहाँ पे एटलीस्ट ये अपने सपोर्ट को यहाँ पे टच करे। देखिए इस सपोर्ट से इसने बाउंस लिया है दो बार, तो ये इसके लिए एक सपोर्ट यहाँ पे साबित हो सकता है बीस नौ सौ। बीस नौ सौ भी अगर होल्ड नहीं करता है दोस्तों तो नेक्स्ट सपोर्ट यहाँ पे रहेगा बीस तीन सौ, ट्वेंटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड यहाँ पे सपोर्ट रहेगा नेक्स्ट, अगर ट्वेंटी नाइन हंड्रेड यहाँ पे होल्ड नहीं करता है तो। फर्स्ट सपोर्ट फिलहाल यहाँ पे बीस नौ सौ है दोस्तों बैंक निफ्टी का, बीस नौ सौ यदि होल्ड नहीं करता है तो बीस तीन सौ। अगर आप इसके साथ ट्रेड करना चाहते हैं तो इंतज़ार कीजिए कि बीस इक्कीस दो सौ से नीचे, इक्कीस दो सौ से और बीस नौ सौ तक ये तीन सौ पॉइंट के बीच में यहाँ पे एक शॉर्ट ट्रेड बन सकता है। निफ्टी की अब बात कर लेते हैं दोस्तों। राइजिंग वेज मैं आपको दिखा रहा था, तो यहाँ पे जो सपोर्ट मुझे दिख रहा है वो दिख रहा है दस साढ़े पाँच सौ, दस पाँच सौ पचास का सपोर्ट मुझे यहाँ पे दिख रहा है, टेन थाउजेंड फाइव फिफ्टी। अगर ये सपोर्ट यहाँ पे दोस्तों होल्ड नहीं कर पाता है, जैसा कि कैंडल में आप दिख रहा है कितना आज प्रेशर था, दो परसेंट गेन मार्केट ने कर लिया था और एकदम से गेन यहाँ पे सारा गेन लास्ट तक इरेज हो गया। तो दस पाँच सौ पचास के नीचे यहाँ पे दस दो सौ का लेवल मुझे यहाँ पे सपोर्ट दिख रहा है दोस्तों। अगर दस पाँच सौ पचास यहाँ पे होल्ड नहीं करता है तो यहाँ पे दस दो सौ तक यहाँ पे चार्ट गिर सकता है निफ्टी फिफ्टी का। दस पाँच सौ पचास से नीचे दस दो सौ तक। अगर ये राइजिंग वेज ब्रेकआउट हो जाती है नीचे की तरफ, राइजिंग वेज अगर यहाँ से ब्रेक हो जाती है दोस्तों, तो काफ़ी अच्छा आपको डाउन ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिलेगा, जैसा कि एक्सपेक्टेड है। काफ़ी लोग इंतज़ार भी कर रहे हैं इसका कि हो सकता है कि कुछ डाउन ट्रेंड यहाँ मार्केट में मिले। तो डाउन ट्रेंड का पहला सिग्नल क्या होगा दोस्तों? डाउन ट्रेंड का पहला सिग्नल देखिए, यहाँ पे इसने हायर हाई बनाया है, यहाँ पे भी हायर हाई बनाया, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। अगर एक बार ये लोअर लो बना देता है चार्ट, यानी कि इससे नीचे चला जाता है, दस दो सौ से अगर ये चार्ट नीचे चला जाता है, लोअर लो यहाँ पे बना देता है, तो वो एक शुरुआत हो जाएगी डाउन ट्रेंड की, यहाँ पे शुरुआत हो जाएगी अगर दस दो सौ से नीचे यहाँ पे एक लोअर लो बना देता है चार्ट। फिलहाल राइजिंग वेज में ही है चार्ट और सपोर्ट लाइन है दस पाँच सौ पचास और दस दो सौ यहाँ पे। दोस्तों रिलायंस की आज एजीएम थी, मीटिंग थी रिलायंस की एनुअल। तो यहाँ पे देखिए मीटिंग में क्या हुआ है, आज किसी ने बहुत ज़्यादा सेलिंग की है रिलायंस में। अगर आज वॉल्यूम्स की अगर हम बात करें तो आज रिलायंस में मुझे लगता है कि यहाँ पे देखिए साढ़े सात मिलियन, यानी कि पिचहत्तर लाख को अगर एक दो तीन, यहाँ पे देखिए दो से तीन करोड़ शेयर्स मुझे लगता है कि यहाँ पे किसी ने एकदम से सेल किए हैं मार्केट प्राइस पे। इतनी बड़ी सेलिंग हुई है तो किसी बिग गन ने ही दोस्तों यहाँ पे सेलिंग की है रिलायंस में, तभी ये प्राइस इतना डाउन यहाँ पे आया है। हमारी एक कॉल थी आज रिलायंस में, एक ट्रेड शेयर किया गया था 1955 से 1975 तक 20 पॉइंट्स यहाँ पे बन रहे थे, लेकिन काफ़ी लोगों ने ये सारा अपना प्रॉफिट गवा दिया क्योंकि एकदम से डंप हुआ है मार्केट में। यहाँ से देखिए 1955 से 1977 तक, क्योंकि ये एक हायर हाई यहाँ पे बना रहा है, देखिए हायर लो भी बना रही है कैंडल्स, और यहाँ पे एक असेंडिंग ट्रायंगल भी अगर छोटे टाइम फ्रेम में देखें तो इजीली यहाँ पे दिख रही थी। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है चार्ट में दोस्तों, जो दिन की पहली कैंडल होती है पंद्रह मिनट की, जो दिन की पहली कैंडल होती है पंद्रह मिनट की, अगर वो प्राइस को ऊपर पंप करती है और बाद में प्राइस उसके नीचे चला जाता है तो वो एकदम से डाउन ट्रेंड साबित हो सकता है। तो पहली कैंडल के नीचे आप इजीली यहाँ पे शॉर्ट सेल इसको कर सकते हैं। कोई भी चार्ट हो, 15 मिनट की पहली कैंडल के अगर वो नीचे जाता है, इसका मतलब है कि जो ऑपरेटर ने या बुल्स ने जो पहली कैंडल बनाई है वो कैंडल एब्जॉर्ब हो चुकी है, वो कैंडल वहाँ पे एब्जॉर्ब हो गई है और सेलर्स वहाँ पे हैवी हैं और वो और सेलिंग करके प्राइस को और नीचे ले जा सकते हैं। फिलहाल हमारे Mentor Group में ये जो कॉल रही थी, नॉर्मल ग्रुप में भी ये कॉल रही थी, अ, 1955 पे देखिए मैंने बोला था कि रिस्की प्लेयर्स कैन ट्राई, तो 1955 से 1975 तक यहाँ पे 20 पॉइंट हमने कैप्चर किए रिलायंस में। दोस्तों Telegram Channel से आप नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ आज ही ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Channel एकदम फ्री है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। डेली 2 या 3 ट्रेड्स यहाँ पे मैं अपने पर्सनल ट्रेड शेयर करता हूँ और काफ़ी लोग इसमें, अ, काफ़ी लोग इसमें फ़ायदा भी बना लेते हैं। आज के देखिए रिलायंस के ट्रेड में और, अ, रिलायंस के ट्रेड में ही देखें तो आज लगभग 120 लोगों ने यहाँ पे प्रॉफिट लिया रिलायंस के ट्रेड में। इससे पहले दोस्तों मैंने नौकरी का ट्रेड यहाँ पे शेयर किया था मॉर्निंग में। नौकरी के ट्रेड में भी देखा जाए तो यहाँ पे 54, अ, ट्रेडर्स ने यहाँ पे बेनिफिट लिया है। देखिए नौकरी का ट्रेड यहाँ पे दिया गया था, ट्राई लॉन्ग और नौकरी अबव 2965, 2965 से ऊपर नौकरी का यहाँ देखिए ये कैंडल देखिए, यहाँ पे दिन की शुरुआत होती है चार्ट की और यहाँ पे मुझे दिखता है कि एक असेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है और नेक्स्ट वेव यहाँ पे आ सकती है। मुझे लगा यहाँ पे नेक्स्ट वेव आ सकती है यहाँ पे, तो नेक्स्ट वेव के लिए यहाँ पे जो रेजिस्टेंस था वो 2965 था। 2965 से ऊपर, 2965 से ऊपर यहाँ पे बाय किया जा सकता था। यहीं पे मैंने अपना ट्रेड शेयर किया था। 2965 से ऊपर देखे तो चार्ट कभी इससे नीचे नहीं आया दोस्तों, और हाईएस्ट जो गया है वो, अ, 3060, ऑलमोस्ट आप कहिए कि 80 टू 100 पॉइंट्स यहाँ पे किसी भी तरीके से कैच किए जा सकते थे। 80 टू 100 पॉइंट्स यहाँ पे बन सकते थे। एकदम से फ्री है Telegram Channel, सभी लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। एक स्पेशल ग्रुप है Mentor Group, जिसमें, अ, कॉल्स के साथ साथ क्वेरीज भी ली जाती हैं और स्पेशल यहाँ पे कॉल्स रहती है। रिलायंस की भी कॉल थी यहाँ पे, बजाज फिनांस की यहाँ पे स्पेशल कॉल थी, अ, 3275 से ऊपर बाय किया था, 10-15 पॉइंट ही हालांकि इसमें बन पाए थे आज। लेकिन स्पेशल ग्रुप है ये हमारा प्रीमियम ग्रुप है Mentor Group। अगर आप Mentor Group से जुड़ना चाहते हैं दोस्तों तो आपको करना क्या है, नीचे दिए गए रेफरल लिंक से अकाउंट ओपन करना है। आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं Zerodha में या फिर Angel ब्रोकिंग में, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप Zerodha या Angel ब्रोकिंग का अकाउंट ओपन कर सकते हैं और Mentor Group में आपको शामिल कर लिया जाएगा। एकदम फ्री है Mentor Group, इसकी कोई फीस नहीं है। काफ़ी लर्निंग आपके लिए रहेगी मार्केट में और लाइव मार्केट में आपके लिए सपोर्ट रहेगा। अगर आप बिगिनर हैं तो बहुत हेल्प आपके लिए यहाँ पे रहेगी दोस्तों। डिस्क्रिप्शन में दिया गया है लिंक Zerodha का और Angel ब्रोकिंग का, दोनों आप ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। कल के लिए 3-4 ट्रेड लेके आया हूँ। उससे पहले आज एक आपको ट्रिक बताता हूँ कि सबसे सेफ प्रॉफिट कैसे लेते हैं। सबसे सेफ प्रॉफिट कैसे लेते हैं सर्किट स्टॉक में। देखिए विप्रो ने आज 10% का सर्किट लगा दिया था पहली 15 मिनट की कैंडल में।
दस परसेंट का जब सर्किट दोस्तों लग चुका है, यहाँ पे देखिए जो सर्किट यहाँ पे लग चुका है दस परसेंट का टू फोर सेवन के अराउंड, तो आपको क्या करना है, उससे ऊपर अपना ऑर्डर प्लेस करना है। उससे ऊपर दोस्तों अपना ऑर्डर प्लेस करना और यहाँ से दस परसेंट के सर्किट से लेके पंद्रह परसेंट के सर्किट तक आप इजीली पाँच परसेंट यहाँ पे बना सकते हैं बीच में। तो दस परसेंट का जब सर्किट लग जाता है उससे ऊपर अपना ऑर्डर प्लेस कीजिए, जो भी ऑर्डर एक्सेप्ट कर रहा है जिस प्राइस पे भी वो, तो वहाँ से ऊपर और पंद्रह परसेंट तक देखिए यहाँ पे ये पाँच परसेंट का जो प्रॉफिट है ये काफ़ी ईजी रहता है सर्किट स्टॉक्स में, जिसमें एकदम से बुलिश सिर्फ बायर्स ही जिसमें मोस्टली होते हैं दोस्तों। तो ये एक ईजी है। कभी भी आप देखेंगे कि दस परसेंट के सर्किट से ऊपर बहुत बड़े ऑर्डर लगे होते हैं, क्योंकि लोग यहाँ से पंद्रह परसेंट तक प्रॉफिट बनाना चाहते हैं। कल के लिए तीन चार स्टॉक्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं यूपीएल की। यूपीएल में देखो दोस्तों, ये जो अप ट्रेंड लाइन है, सपोर्ट लाइन है जो अप ट्रेंड को सपोर्ट कर रही है, यहाँ से हमें इजीली दिख रहा है कि ये जो दो कैंडल्स हैं इन्होंने यहाँ से बाउंस किया है एक तरह से देखा जाए तो सपोर्ट लाइन से। सपोर्ट लाइन से यूपीएल की इन दो कैंडल्स ने बाउंस किया है और हो सकता है कल ये जो अपना रेजिस्टेंस ऊपर दो तीन बार जहाँ से रिजेक्ट हुआ इसको ब्रेक करे। इस रेजिस्टेंस से ऊपर जाए तो यहाँ पे एक बाउंस हो सकता है। देखिए यहाँ से कैसे इस सपोर्ट लाइन से बाउंस लिया था, अब यही सपोर्ट लाइन यहाँ पे इसको फिर से सपोर्ट दे रही है दोस्तों। तो अगर यहाँ से ये कल बाउंस लेता है यूपीएल, यूपीएल अगर बाउंस लेता है तो लॉन्ग पॉसिबल है यहाँ पे 445 से ऊपर 450 तक। स्टॉप लॉस यहाँ पे 443 ले सकते हैं। 445 से ऊपर और 450 तक यहाँ पे लॉन्ग पॉसिबल है यूपीएल में दोस्तों। रिस्क आप खुद मैनेज कीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर कंसल्ट कीजिए। यहाँ पे मैं सिर्फ आपको एजुकेशनल और प्रैक्टिस पर्पज़ के लिए यहाँ पे ये बता रहा हूँ। नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं दोस्तों, श्रीराम ट्रांसपोर्ट का देखिए ये चार्ट है। श्रीराम ट्रांसपोर्ट में देखिए कैसे ये चार पाँच दिन से एकदम से प्राइस डाउन आता जा रहा है यहाँ पे, और जो नेक्स्ट सपोर्ट इसको मिलने की उम्मीद है वो मिलने की उम्मीद है 640 के अराउंड। देखिए जहाँ से ये कैंडल्स जो हैं बाउंस हुई हैं 640 के अराउंड इसको यहाँ पे उम्मीद है कि सपोर्ट मिल सकता है 638 640 के बीच में। तो 640 तक, 650 से 640 तक यहाँ पे एक शॉर्ट बन सकता है। इन केस ये यहाँ पे बाउंस होता है 640 से। श्रीराम ट्रांसपोर्ट के ट्रेड की बात करें तो 650 से 640 तक यहाँ पे एक मॉर्निंग में शॉर्ट बन सकता है। अगर 640 से यहाँ पे ये बाउंस होता है, मान लीजिए अगर ये 640, 638 से यहाँ पे बाउंस हो जाता है तो 638 या 40 से लॉन्ग पॉसिबल है 655 तक। 640 से अगर ये बाउंस होता है, क्योंकि चार्ट का सपोर्ट देखिए यहाँ पे, यहाँ से एक दो बाउंस होके यहाँ से दोबारा ऊपर गया था, तो अगर इस जोन से ये बाउंस होता है तो 640 से 655 तक यहाँ पे लॉन्ग पॉसिबल है और यहाँ पे शॉर्ट पॉसिबल है 650 टू 640। अपने एडवाइज़र से ज़रूर कंसल्ट कीजिए कोई भी ट्रेड लेने से पहले, ये मेरे पर्सनल व्यूज़ हैं यहाँ पे। अगला जो चार्ट है दोस्तों वो एसबीआई का है। एसबीआई के चार्ट में यहाँ पे देखें तो 15 मिनट का ये चार्ट है। ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें यहाँ पे तो ये लेवल्स मैंने क्लियरली यहाँ पे लिख दिए हैं। अगर ये चार्ट जाता है डाउन साइड कल को, कल का ट्रेंड जो भी रहता है, अगर ये चार्ट डाउन साइड जाता है तो सबसे पहले आप देखेंगे क्या ये रिजेक्ट हो रहा है 185 से। 185 से अगर ये रिजेक्ट हो जाता है, देखिए यहाँ पे एक रेजिस्टेंस इसके लिए रहेगा 185 से, तो 185 से भी आप इसको यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं 183 वन या इससे नीचे। और अगर ये 185 से ऊपर सस्टेन कर लेता है, यहाँ पे 185 से ऊपर सस्टेन कर लेता है, तो यहाँ पे एक लॉन्ग बन जाएगा 187.5 तक। इसके लिए मैंने लिख दिया है क्लियरली, सस्टेन करता है 185 से ऊपर तो यहाँ पे लॉन्ग पॉसिबल हो जाएगा 185.5 टू 187.5 तक। और शॉर्ट यहाँ पे 183 टू 180, अगर सीधा डाउन ट्रेंड में रहता है, सीधा डाउन ट्रेंड में रहता है, नीचे की तरफ ही आता है, तो 183 टू 180 यहाँ पे एक शॉर्ट पॉसिबल है दोस्तों। Mentor Group जरूर ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम पे जो चैनल है एकदम फ्री है, दो तीन ट्रेड डेली शेयर करता हूँ, एक भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है पिछले चार दिन से, पिछले तीन चार दिन से दोस्तों एक भी स्टॉप लॉस हमारा हिट नहीं हुआ है। और अगर आप Mentor Group में शामिल होना चाहते हैं हमारे प्रीमियम ग्रुप में, तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में रेफरल लिंक दिया हुआ है Zerodha का और Angel ब्रोकिंग का, जिसमें मर्जी आप अकाउंट ओपन करा सकते हैं, उसी अकाउंट पे आपको ट्रेड करना है। आपको Mentor Group में फिर शामिल कर लिया जाएगा। आपको काफ़ी हेल्प रहेगी दोस्तों मार्केट में इस Mentor Group से। कोई भी अगर आपको परेशानी है ट्रेडिंग में, अगर आप मेरी मुझसे हेल्प लेना चाहते हो तो tradethetrend99 Telegram पे आप सर्च कर सकते हैं। टेलीग्राम पे दोस्तों सर्च कर सकते हैं tradethetrend99। Telegram Channel जो है ट्रेड द ट्रेंड अंडरस्कोर 99 है, ये मेरा हैंडल है ट्रेड द ट्रेंड 99। आप पूछ सकते हैं अगर आपको कुछ पूछना है यहाँ पे। Mentor Group शामिल होना चाहते हैं तो दोस्तों Mentor Group हमारा अलग से है, इसमें जो लोग रेफरल अकाउंट ओपन कराते हैं उनके लिए यहाँ पे Mentor Group रहता है दोस्तों। सीखते रहिए डेली। आज का दिन काफ़ी वोलेटाइल था, देखिए प्रॉफिट को कितना यहाँ पे प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत थी आज। जिसने आज अपने प्रॉफिट को रिलायंस में प्रोटेक्ट नहीं किया उसने लॉस में डे एंड किया है दोस्तों। तो हमेशा अपने प्रॉफिट को प्रोटेक्ट करके चलिए, स्टॉप लॉस लगा के चलिए। ज़्यादा ग्रीड में रहेंगे तो प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे। नौकरी में आज इजीली हंड्रेड पॉइंट्स यहाँ पे कैप्चर किए जा सकते थे दोस्तों। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.